नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, आज हम लोग डेली करंट अफेयर्स के अंतर्गत 7 मार्च 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को पढ़ेंगे। अगर आप करंट अफेयर्स के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाता है। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज के यानी कि 7 मार्च 2023 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आपके सामने पहला प्रश्न है, विश्व टेनिस दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, प्रत्येक वर्ष 7 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा, विश्व टेनिस दिवस 7 मार्च। आइए आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है, हाल ही में कहाँ लेबर ट्वेंटी की बैठक आयोजित की जाएगी? तो दोस्तों, इसका आंसर होगा अमृतसर। जी हाँ, अमृतसर में 19 और 20 मार्च को लेबर ट्वेंटी का बैठक आयोजित की जाएगी। दोस्तों, हम लोग जानते हैं कि जी ट्वेंटी के लिए 2023 में भारत को अध्यक्षता सौंपी गई है और जी ट्वेंटी के अंतर्गत ग्यारह एंगेजमेंट ग्रुप है, उन्हीं में से एक है लेबर ट्वेंटी। और इस लेबर ट्वेंटी की बैठक कहाँ होगी? अमृतसर में। अमृतसर कहाँ है? पंजाब में। अमृतसर किस नदी के किनारे है? तो सतलज नदी के किनारे है। आइए आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में जारी चुनावी लोकतंत्र सूचकांक में कौन शीर्ष पर रहा? तो दोस्तों, इसका आंसर होगा डेनमार्क। जी हाँ, डेनमार्क यहाँ पे शीर्ष पर रहा है। दूसरा स्थान स्वीडन का है और तीसरा स्थान नॉर्वे का है। अगर बात करें भारत की, तो भारत का स्थान 108वां है, याद रखिएगा। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक में भारत 108वें स्थान पर है और प्रथम स्थान पर डेनमार्क है। अगर बात करें चुनावी लोकतंत्र सूचकांक की, तो इसे वी डेम इंस्टीट्यूट के द्वारा जारी किया गया है, याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न है, हाल ही में चौवन साल बाद किसने संतोष ट्रॉफी जीता? दोस्तों, इसका आंसर होगा कर्नाटक। जी हाँ, कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीता है। संतोष ट्रॉफी चौवन साल बाद कर्नाटक ने जीता है, तो किसे हराकर जीता है? तो दोस्तों, इसका आंसर होगा मेघालय। जी हाँ, मेघालय को हराकर कर्नाटक ने चौवन साल के बाद संतोष ट्रॉफी जीता है। संतोष ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल से है, याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवा प्रश्न है, किस मिसाइल का जहाज से लॉन्च किए जाने वाले संस्करण का सफल परीक्षण किया गया? तो दोस्तों, इसका आंसर होगा ब्रह्मोस। जी हाँ, ब्रह्मोस मिसाइल का जहाज से लॉन्च किए जाने वाले संस्करण का भी हाल ही में सफल परीक्षण किया गया है। ब्रह्मोस मिसाइल भारत और रूस ने सम्मिलित रूप से विकसित किया है। ब्रह्मोस जो नाम लिया गया है वो भारत के ब्रह्मपुत्र नदी से और रूस के मास्कोवा नदी से सम्मिलित करके लिया गया है। तो याद रखिएगा, ब्रह्मोस मिसाइल का जहाज से लॉन्च किए जाने वाले संस्करण का सफल परीक्षण किया गया है। आइए आगे बढ़ते हैं छठे प्रश्न की ओर। छठा प्रश्न है, किसने 2022 का BBC Indian sports women of the year का खिताब जीता है? तो दोस्तों, इसका आंसर होगा मीराबाई चानू। जी हाँ, मीराबाई चानू ने 2022 के लिए BBC Indian sports women of the year का खिताब जीता है। मीराबाई चानू ने जापान में आयोजित टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए पहला पदक जीता था, जो रजत पदक के रूप में था। तो याद रखिएगा, मीराबाई चानू को BBC Indian sports women of the year चुना गया है वर्ष 2022 के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं सातवें प्रश्न की ओर। सातवां प्रश्न है, मऊगंज किस राज्य का तिरपनवा जिला बना है? तो दोस्तों मऊगंज मध्य प्रदेश का तिरपनवा जिला बना है। याद रखिएगा, मध्य प्रदेश का एक जिला है रीवा और रीवा का तहसील है मऊगंज और उसे अब तिरपनवा जिला के रूप में स्थापित कर दिया गया है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है और मध्य प्रदेश में अभी हाल ही में लाडली बहना योजना शुरू किया गया है। याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न है, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग ने किस देश में फंसे सभी भारतीयों को वापस निकाल लिया है? तो दोस्तों इसका आंसर होगा लीबिया। जी हाँ, लीबिया में फंसे सभी भारतीयों को वापस निकाल लिया गया है। अभी हाल ही में यह कार्य राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग ने किया है, जिसके अध्यक्ष इकबाल सिंह हैं और इन्होंने अभी आठ भारतीय युवाओं को जो लीबिया में फंसे हुए थे उन्हें भारत वापस निकाल लिया है। आइए आगे बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की ओर। नौवां प्रश्न है, किसने डाक विभाग का अनूठा cover go green go organic जारी किया? दोस्तों गो ग्रीन गो ऑर्गेनिक ये जो डाक विभाग का ये जो अनूठा कवर है इसे अश्विनी वैष्णव ने जारी किया है। कहाँ जारी किया है? तो सिक्किम में जारी किया है। दोस्तों अगर बात करें सिक्किम की तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक है और सिक्किम दुनिया का इकलौता ऑर्गेनिक राज्य है। याद रखिएगा। तो सिक्किम में ही पीयूष गोयल ने डाक विभाग का अनूठा कवर गो ग्रीन गो जारी किया है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं दसवें और अंतिम प्रश्न की ओर। दसवां और अंतिम प्रश्न है, इंडियाज वैक्सीन ग्रोथ स्टोरी नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो दोस्तों इसका विमोचन अभी हाल ही में मनसुख मंडाविया ने किया है। मनसुख मंडाविया कौन है? तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री है। कंफ्यूज मत होइएगा, इन्होंने विमोचन किया है। अगर बात किया जाए इंडियाज वैक्सीन ग्रोथ स्टोरी नामक पुस्तक के लेखक का, तो इसमें नाम आएगा श्री सज्जन सिंह का। ठीक है, तो याद रखिएगा श्री सज्जन सिंह द्वारा लिखित इंडियाज वैक्सीन ग्रोथ स्टोरी पुस्तक को किसने विमोचन किया है? तो मनसुख मंडाविया ने। तो दोस्तों इसी के साथ आज का हमारा दस करंट अफेयर्स का वीडियो समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेंगे। धन्यवाद।